आज से अनेगों वर्ष पहले एक महापुरुष्थ्वारा दिये गए ये विचार ये उपदैशी आज भी किसी हादाश को उत्साहित करने में विछडे हुल को आगे बढ़ाने में और निराश का मनुमाई बढ़ाने लथा उनमें नया उत्साह भरने में सक्षम है आज भी ये विचार हमारे लिगे प्रिणा का सुरूत बने हुए है इन महापुरुष का नाम सर्वविदित है वे अपने कालजयी सतकर्मों तथा अवदानों अपने धार्मिक सांस्कृतिक तथा अध्यात्मिक अनुपोतियों तथा अंतर द्रिष्ट के लिए सारे संसार में सुपरिचित है हम बात कर रहे है स्वामी विवेकानद जी की वैसे तो स्वामी विवेकानद जी के वैशें ने जितना कुछ कहा जाए वो कम ही होगा उनके जीवन के अनेक पहलू है आईए आज उनी में से कुछ पहलू का दिलदर्शन करते हैं उनका स्मर्ण आते ही हमारे दिलों दिमाग पर उनके जीवन की एक सुविख्यात गठना एक चलचित्र की भाति जरूर उपहराती है 11 सितंबर 1893 का हूँ दिन जब उन्होंने अमेरिका के शिकागो नगर में आयो जे विश्व धर्म संबेलन को पहली बार संबोधित किया वो दिन जगत के दिहाज में चिरस्मरणिया हो गया अपने उस सुप्रसित व्याख्यान के बाद विसमस्त भारत वासियों के साथ साथ सारी दुनिया के दिलों दिमाग में भीचा गए धर्म महासवामे प्रदक्त उनके व्याख्यानों के मात्यम से ही पहली बार पश्चन को भारती सभ्यता तथा संस्कृति को भली भांत जानने और समझने का अफसर मिला इसी गड़ना के मात्यम से उन्होंने समपूर्ण विश्व में भारत की गीरती द्वजा लेरा दे दे रंतु क्या आपने कभी इस बात पर विचार किया है कि उनका यहां तक पहुचना कितना मुश्किल था कदम कदम पर उन्हें अनेक कठिनाईयों का सामना करना पड़ा जैसे अमेरिका जाने के लिए टिकेट वनवाना यात्रा खर्च की व्यवस्ता करना संभीलन में भाग लेने तथा वहां बोलने की अनुमति पाना ये सब संभव होना अत्यंत मुश्किल था पर उन्ही के शब्दों में संघर्ष जितना कठिन होगा विजय भी उतनी ही शानदार होगी उनके अपने जीवन में भी ऐसा ही हुआ सुआमी जी अपने विबिन नमित्रों के साथ मिलकर मार्क की सारी बाधाओं को दूर करने के प्रयास में चुट ले आखिरकार उनके द्रण संकल्प और शुप जिन्दकों के जीत दूर परिश्रम ने उन्हें उनके लक्ष तक परचा ही दिया इस शुरुवाती संघर्ष की जी शिकाबू के उस धर्म संभेलन में तालियों की गणगणाट के रूप में व्यक्त हुई और उनके परिपक्व विचार सोकर वहां सारे विद्वान चमत्कृत हो गए और शोता मंत्र मुद्ध भाव से उनकी बातों का रसा स्वादा करते रहे जब कभी स्वामी जी के इन विशेश मित्रों की बात उठती है तो एक नाम सबसे प्रबल भाव से आता है जिनके साथ चुड़ा हुआ उनका खनिष्ट संबंद आजीवन अडूट बना रहा उनकी ये खास मित्र तथा शिश्य थे खेत्री वियासत्ती राजा अजीद सिंजी शीखावत कुल की ये राजा, मिलनसार, न्यायतीर, कुशर प्रबंदक, पूर्वा क्रैम मुक्त होने के साथ-साथ विद्धुआन, कमी तथा भाक्त रहदे के भी थे उनके राजी में खेत्री बहुत भला फूला वो शिक्षा को अत्यंत अनिवार्य मानते थे उन्होंने खेत्री में शिक्षा विभाग की स्थापना करके वहां की साधारण पार्शाला को जैपुर मंडल के प्रथम हाई स्कूल में परिणत किया आज ये जैसिन हाई स्कूल के नाम से जाना जाता है संस्कृत पार्शाला अथा कई प्राथमिक शालाएं एवन अस्पकानों की भी स्थापना कर उन्होंने खेत्री को एक नई दिशा दी आज भी खेत्री के निकट स्थित अजीत निवास बाग बंद अजीत सागर और बंद अजीत समंद उनकी कीरती धजा फैरा रहे राजाजी की जीवन का सबसे महत्त पूर्ण और प्रभावशालियत था थे स्वामी विवेक आनंद आए स्वामी जी द्वारा राजाजी को लिखे गए कुछ पत्रों पर नजर डालते हैं जिनमें उन्होंने लिखा है के इस जीवन में मैं आपको ही अपना एक लौता मित्र समत्ता हूं किसी विशेश काल में कुछ विशेश व्यक्तियों का जन्म एक साथ मिलकर कुछ विशेश कार्य करने के उद्देश से होता है अजीत सीन और मैं दो ऐसी आत्माएं हैं जिन्होंने मानव समाज के कल्यान हे तुम एक महान कार्य में परस पर सहयोग करने के लिए जन्म लिया है मैं उनसे प्रेम की अबिना नहीं रह सकता और वे मुझसे प्रेम की अबिना नहीं रह सकते ये पिछले जन्म का सम्बंद है हम एक दूसरे के सहाय और परिपूरक है स्वामी जी के जीवन में जिन स्थानों तता विध्यों ने सर्वानेक मायत प्रपूर्ण भूमे का यादा की है उनमें खेदडी नगर और राजा पहादुर अजिन सिंका नाम समसे उपर आता है सोच कर देखिए जिस गठना से इस गनिष्ट रिष्टे की शुरुवात होई उनकी बीच की वो पहली मुलाका कितनी मात्वपूर रही होगी अपने भारत प्रमण के दोरान जब स्वामी जी माउंट आबू में ठेरे हुए थे उसी सबय राजा बहादूर अधीद सिंग से उनकी पहली मुलाकात और बाते होई राजा बहादूर ने स्वामी जी के सामने दो प्रशन रखे स्वामी जी जीवन क्या है एक अंतर निहित शक्ति मानों निरंतर अपने स्वरूप को अभिव्यक्त करने की चेश्टा कर रही है और बाहिय प्रकृति उसे दबा रही है प्रतिकूल अवस्थाओं के बीज जीव के आत्म स्वरूप को अभिव्यक्त करने को जीवन कहते हैं कि आच्छां कि तौ स्वामे जी फिर शिक्षा क्या है विजारों का स्नायों के साथ घंश्ट संबंद स्थापेद करवाने को शिक्षा कहते हैं भावों के द्रिढ सन्सकारों के रूप में प्रत्यक शिरा और स्नायों में व्याप्त हो जाने को को शिक्षा कहते हैं जब तक हमें अगनी की दाही का शक्ति का बोध नहीं होता जब तक वह अनुभव हमारे धंगनी और मज्जाओं में व्याप्त नहीं होता तब तक हमें अगनी का ज्ञान नहीं होता थोड़ा सा तरक शास्त्र कंठस्त कर लेने मात्र से ही शिक्षा नहीं होती जो जीवन के साथ मिश्रित हो जाए वही यथार्थ शिक्षा है प्रश्णों के समचितों तरपाकर सदा के लिए राजा बाहदुर स्वामी जी के अनुरागी हो गए और सच कहले तो उनका ये प्रथम परिजय ही एक सुद्रिल प्रेम की बंधन में परिड़त हो गया राजा बाहदुर अधित सिंग स्वामी जी के व्रथित्तों तथा विचारों से इतने मुध्ध हो गए कि उन्होंने स्वामी जी को खेतिनी में स्थित अपने महल में आकर कुछ काल लिवास करने का आग रह गिया स्वामी जी राजी हुए और राजा बाहदुर के साथ ही यात्रा करके 1891 इस भी नहींगी पहली बार खेतिनी पदा रहे खेतिनी में आगमन के कुछ ही दिनों बार राजा आजीत से स्वामी जी से मंत्र दीक्षा लेकर उनके शिश्य हो गए और ये गुरु शिश्य संबंध अट्यंत घनेष्ट एवं मदर था स्वामी जी से राजा जी ने बहुत तिक विज्यान रसायन एवन खगोल विज्यान की शिश्य शिश्य और स्वामी जी ने खुद खेतिनी के संस्कृत विद्याले में अश्टा ध्याई ग्रंथों का अध्ययन भी किया कहते हैं कि कभी कभी शिक्षक एवं शिश्य खगोली विद्याध्यन में इतने तलीन हो जाते थे कि वे कई रात दूर बीन पर जमें रहते थे और राजस्थान के रहस्य पूर्णा अंधकार में सुच्छ आकाश का सूक्षु परीक्षन किया करते थे अजित सिंग एक महान गुणगराही थे उनके दर्भार में बड़े-बड़े विद्वानों तथा करागारों को आश्रे प्राप्द हुआ करता था वे स्वैमी एक अधिकोशन वीना वादत थे उन्होंने अनेक भजन गीत तथा कभिताओं की रचना भी की थे ये एक सर्व विवित दख्या है कि स्वामी जी भी एक उच्च कोट के गायत थे अता सहजी समझा जा सकता है कि ये दो महान आत्माएं संगीत के गूब क्षित्र में भी चर्चाई किया करती थी राजा अधी सिंध्वारा रचित्स ठुमरी शेही का ये भजन स्वामी विविकानत जी को बड़ा प्रियता और वे उसे अक्सा काया करते थे उन में मोही को कच्छुना सुहा में तरपत चित दी ही अकुला में तरपत चित दी ही अकुला में उन में मोही को केरी सकी हमरे प्रिता मलको तेरी सकी हमरे प्रिता मलको जाए कोई ये बात जुना में जाए कोई ये बात सुना मेरे पून मिन मोही खेतनी में एक शाम जब स्वामी जी और राजा बाहदूर छत पर बैठे चर्चा कर रहे थे उसी समय एक प्रोढ़ा गाय का नीचे गीत सुनाने के लिए आई जैसे ही उन्होंने गाना शुरू किया वैसे ही स्वामी जी वहां से उठकर चले गए ये देखकर वो गाय का स्वामी जी की अससहज़ता को भाप गई और करूस्वर में उन्होंने सुधासी का ही भजन गाया प्रभु मुरेय वागोन चितन आधरो सवदर सीवे नावति हारो सवदर सीवे नामति मारो अब मुहे पार करो प्रभु मुरेय वागोन चितन आधरो प्रभु मुरेय वागोन चितन आधरो यह माया खुब्रम जान दिमारा सुर नास सघरो अब की मेर मुहे पार उतारो नहीं प्रण जात दरो अबागोन चितन आधरो प्रभु मुरेय वागोन चितन आधरो सवदर सीवे नामति हारो सवर से नामति हारो अब मुहे पार उतारो अबागोन चितन आधरो प्रभु मुरे अबागोन चितन आधरो प्रभु मुरेय वागोन चितन आधरो प्रभु मुरेय वागोन चितन आधरो भाजन समाप्ति पर स्वामी ची बोले मुझे क्षमा कर दो माता क्षमा कर दो मैं तुम्हारी पीड़ा को समझ ही नहीं सका आज से मैं नर्नारी और उच नीज के बीच भेद भावों के संसकारों से मुक्त हो गया हूं तुम्हारे इस भाव पूर्ण भजन ने मेरी आँखों के सामने से अज्यान के परदे को हटा दिया है अपनी जीवन यात्रा के दोरान स्वामी जी कुल ती बार खिंदड़ी पधा रही थे खिंदड़ी में उगे तीनों बार आगबन में से तो 1891 में हुई उनकी पहली यात्रको सानिंध से आठ्रक तीरओं में मां मुई दूसरी को आशे शे याक्रा और 1897 में हुई दी सानिंद्ड הכ अरंन्दर के लूप में क्रस्तत किया जासकोता है उनकी पहली यात्रकी जलक हम शणुवत में ही बाच चुके है 1893 में राजकुमार जैसिन पिंचनु का उत्सव था शीखावटिये में पहले कभी किसी ने ऐसा समारोग नहीं देखा था खिद्री के राजप्रासाद में बड़ी धूम बची हुई थी अनिक राजाओं तथा नवावों के साथी साथ वहाँ विद्वानों, संगीतक्यों, कभियों तथा याचकों का भी जमावला एकत्र हुआ था राजाजी के लिए ये सारा उत्सव बिना स्वावी जी के अधूरासा था अतय है उनके आग्रह करने पर स्वावी जी इस जन्मुत सम्ने संबिलित हुने को तथा नन्नी से कुमार को आशीरवाद और शुबकाउन देने खेद्ड़ी पधाए ये थी उनकी दूसरी खेद्ड़ी यात्रा उन दोनों स्वामी जी अमेरिका जानी की तैयारी में व्यस्थ थे तो भीवे राजाजी का सप्रीम आग्रेटा नहीं सके इस यात्रा के दोर स्वामी जी हमेशा कहते थे एक समय आता है जब मनुष्य अनुभव करता है कि थोड़ी सी मनुष्य की सेवा करना लाखो जब ध्यान से कहीं बढ़कर है राजाजी ने अपने मित्र की इस चुनोती इस वित्तिया भाव को समझते हुए सुच्छा पूर्वक अपने गुरुदेव की इस यात्रा की पूरी व्यवस्था की समय दारी अपने उपर ले ली और अपनी सेवा प्रदान की शाहिद इसी कारण स्वामी जी ने अपने एक पत्र में ऐसा लिखा था भारत के कल्याण हे तू मैं जो थोड़ा बहुत कर सका हूँ यदि राजा जी से मेरी भेट नहीं होई होती तो मैं वह सब नहीं कर पाता खेतरी नगरवासी स्वामी जी के प्रतिबड़ी इश्टत्धा प्रीत तथा सम्मान का भाव रखते थे वे राजा जी के साथ जैसा स्मेय पूर्ण आचरान करते थे वैसा ही उलका वहां के समी लोगों के साथ प्रेम संबंध जुड़ गया था 1897 के 12 दिसंबर का दिन खेतरी के लिए एक बड़ा ही स्मरणी दिन बन गया इस दिन स्वामी जी एतिहासिक शिकागो धर्म सम्मेलन से लोटने के बाद खेतरी पधारे और ये थी अबेनदन से भरी उनकी तीसरी खेतरी यात्रा उस समय पूरा खेतरी नगर उत्सा और आनंद से मतवाला हो गया था ये गरिमावे अर्शुलास के मध्य मरुस्थल में अध्यात्मिक प्रेड़ा की धारा बहाना मानू उनकी तीसरी खेतरी यात्रा का नैसर के गविधान था उनकी स्वागत में भूपालगड फते विरासमेल सुकमेल के साथ पूरा खेतरी देश्रीगी के दीपकों से जगमगा उठा 12 दिसंबर 1897 को खेतरी के पन्ना लाल शाहत अलाप पर प्रीथी भोज देकर स्वागी जी का पथ्य स्वागत किया गया 2011 से लेकर आज तक 12 दिसंबर का ये एध्यासिक दिवस खेतरी में खेतरी विरासत दिवस के रूप में धूमदाम से मेनाया जाता है कि अपनी परिवर्च्या के दौरान स्वामी जी कई नामों से जाने दे विवी दिशानन बेच्छन renew मेदेज। सक्चिद अनंद क्या आप जानते हैं किस्वामी जिस विवी अनंद नाम से विष्व ग्ख्याथ हुते हैं बो नाम उन्हों ने कम और कैसे दार्ष किया जो भगवा पगड़ी और वस्त्र वे बहनते थे क्या उसके पीछे के परतंग से आप परिशित है स्वामी जी आपका नाम बड़ा करें बिना टिकाकार की सहायता के किसी भी साधारन व्यक्ति के समझ में नहीं आ सकता और इसका उच्चारा भी सहाज नहीं और इस कहती रिक अब तो आपका विवी दिशा काल भी समाप्त हो चुका है अच्छा तो फिर राजा दी आप ही बताईए आपको कौन सा नाम बसंद है मेरी समझ में आपके योग एक नाम है विवे का नाम और यूँ अपने वित्र के अनुरोथ पर स्वामी जी ने विवे का नंद नाम धारण किया ये नाम कितना प्रसित, प्रतिष्ठित और प्रिय हुआ इस तथ्य से हम भली बाहती परचित है इतना ही नहीं बलकि उनकी ये प्रतिष्ठ तिछवी ये बगडी भी उन्होंने खेतडी नरेश राजा बहादुर भजीत सिंग के आग्रह पर ही धारण की ताजुन का राजस्थानी भगडी वारा चित्र और विवे का नंद नाम स्वामी जी की पहचान बन चुकी है ये मित्रता ये संबंद सिर्फ एक दूसरे तक सीमित नहीं था एक समय था जब स्वामी जी दो संसारों के बीच खड़े थे एक और था माता और ब्रातागण का बर्ण पोशन और दूसरी और थे महापुरुष के विचार विश्व कल्यान इन दोनों के वीच जूच थे स्वामी जी की दुविधा को उनके मित्र अजीत सिंग भली भांती भाब गए और उन्होंने आजीवन स्वामी जी के परिवार की आर्थिक सहायता और देखवाल कर न सिर्फ एक मित्र होने का बलकि एक परिवार्चन होने का भी धर्म वखुबी निभाया सच मानिये तो खेटडी उनके यहां बिदाए गए समय यहां गटी उनके जीवन की मैत्वपूर्ण गटनाओं और उनकी ये तीन यात्राओं से एक पवित्र स्थान बन गया जहां उनकी सीख, नेत्रित्व और दिखाई गए गिशा से आध्यात्मिक और जनसेवा कार्य शुरू हुए उनके द्वारा स्थापित जनसेवा भावी संगठन रामकृष्ण मिशन की राजस्थान की सर्वप्रतम शाखा विवेका नंद स्मित मंदिर खितडी में राजा अधिस्जिंग के बाउत्र राजा बाहदूर सर्दार सिंद्वारा रारंभ करवाई गए जहां आज कई कल्याणकारी और धार्मिक गद्विधियां होती हैं स्वामी जी की स्मित से परिपूर्ण ये जगा जहां वे अपनी खेतडी यात्रा के दौरान टहरा करते थे वहां अजीत विवेक संगरहाले स्थापित किया गया ये कमरा जो आप देख रहे हैं अपनी खेतडी यात्रा के दौरान स्वामी जी अक्सर यही ठैरा करते थे और यही पर राजा जी के साथ हुमकी आध्यात्मिक चर्चाई भी हुआ करती थी इसी कक्ष को आगे चलकर ध्यान कक्ष में परिवर्तित किया गया इन दोनों महान आत्माँ द्वारा एक दूसरे को लिखे गए अनेक पत्र उनकी इस अनूठी आत्मियता के साक्षी है ये पत्राज भी बेलूर रांक्रिश्न मिशन संग्रायले में सजो कर रखे गए हैं आज जिस धर्दी पर आप बैठे वो धर्दी एक ऐसी दोस्ती एक ऐसे गुरुशिष्य संबंध की जीवन्त गवा रही है जो न के बल खेतड़ी वासियों के लिए बल्के पूरे विश्व के लिए फ्रेरणा का एक महान केंद्र है इस अटूर्ट संबंध की अनेक गाथाएं खेतड़ी वासियों की किवल सुबान पर नहीं बल्के रिदय में भी सहज भसी है यहां का चप्पा चप्पा हर गली गल्यारा चौरा माल हर रिदय स्वामी जी की स्मित्य से परिपूर्ण है ये कैसा अनूठा संबंध था ये कैसा घनिष्ठ नाता था जहां एक की दुविधा दूसरा बिना कहे समझ ज्याता था सलाहकार हुए गुरुशिष्य हुए परिपूरक या फिर मित्र हुए कुछ रिष्टे नाते सज्मानों बिना नाम दिये ही अमर हुए नजर उठा कर देखो खेड़ी के इस काले नीले आस्मान में दो तारे जरूर दिखेंगे तुमें चपचमाते एक दूसरे के साथ में हाँ यही है वो दो पराक्रमी आत्मा है यही है वो ओज जो बिन कुछ कहे चिपचाप वहां से फैला रही है खेड़ी की इस तरह पर आलोक कर दो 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 खरब लिवास लाई रे